दोस्तों, आज तैयार करेंगे सारी टिप्स के साथ में जोधपुर का फेमस एकदम कुरकुरा, टेस्टी और मज़ेदार मिर्च का बड़ा। ये मिर्च बड़ा अपने आप में ही एकदम टेस्टी होता है और खाने में सबको बहुत पसंद आता है। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। मिर्ची वड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये मोटे साइज़ की बड़ी वाली हरी मिर्च ली है। ये जो मिर्च है बहुत कम तीखी होती है, इनको धो के साफ करके रखा है। तो बीच से इसको हमें ऐसे काट लेना है और काटने के बाद इसके जो बीज है ना, इनको हम हटा देंगे। ध्यान रखना है कि पूरी तरीके से इसके हिस्से नहीं करने हैं, बस इतना काटना है कि ये कट भी जाए और जुड़ी रहे कुछ इस तरीके से। तो हमें सारी मिर्च को ऐसे ही काट के रख लेना है। मिर्च कटने के बाद अब लिए है मैंने यहाँ पर ये उबले हुए आलू। तो मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ पाँच उबले हुए आलूओं का। आलूओं को हमें अच्छे से छील लेना है। छील के आलूओं को हमें साइड में एक प्लेट में रख लेना है। आलू यहाँ पर छिल गए हैं तो अब हम आलूओं में डाल देते हैं काट के हरी मिर्च। मिर्च इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। डालेंगे इसमें हरा धनिया, साथ ही साथ अब थोड़े से मसाले डालते हैं जैसे कि लाल मिर्च, थोड़ा धनिया पाउडर, साथ ही साथ डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, जीरा, साथ ही साथ डाल दूंगी गरम मसाला। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है और आलूओं को हमें अच्छे से फोड़ लेना है। यहाँ पर हमारा आलू का मसाला बनके तैयार हो गया है। इसको उठा के रख देती हूँ साइड में। चलिए बेसन तैयार करते हैं। तो एक बाउल में डालूंगी मैं लगभग एक कप के करीब बेसन। बेसन में डालेंगे हम यहाँ पर नमक टेस्ट के हिसाब से, साथ ही साथ थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी हींग, एक चम्मच हम इसमें चावल का आटा डालेंगे, साथ ही साथ डालेंगे दो चुटकी बेकिंग सोडा। इन दोनों चीज़ों की वजह से ही जो बड़े की ऊपरी लेयर है ना, कुरकुरी बनती है और खस्ता बनते हैं। पानी डालकर इसका हम थोड़ा थिक सा पेस्ट बना के रख लेंगे। जैसा पकौड़ियों के लिए पेस्ट बनाया जाता है उसी तरीके का पेस्ट बनाना है। पेस्ट बनने के बाद मिर्ची लेंगे हम और मिर्ची के बीचों बीच हम इसमें भर देंगे तैयार की हुई स्टफिंग। तो जहाँ से मिर्ची को हमने काटा था वहीं से हमें मिर्ची को खोलते हुए स्टफिंग भर लेनी है। स्टफिंग भरने के बाद यहाँ पर बेसन को हमें मिर्च के ऊपर अच्छे से लपेटना है और लपेटने के बाद डाल देती हूँ फटाफट से इसको मैं तेल के अंदर, क्योंकि तेल हो चुका है अच्छे से गरम। तो ऐसे ही मैं मिर्च को बेसन से लपेटती जाऊंगी और तेल में डालती जाऊंगी।
तो ये मैंने यहाँ पर अभी तीन मिर्च को कर लिया है रेडी। अब हम इनको हाई फ्लेम पे उल्टा पलटी करते हुए क्रिस्पी कलर होने तक अच्छे से तलेंगे। इनका जो कलर है वो ऊपर से ब्राउन हो जाता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। मिर्च के पकौड़े हमारे तल गए हैं। सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके और पकौड़े में तलने के लिए रख देती हूँ। दोस्तों, ये रहे हमारे मिर्च के पकौड़े। इनको आप ऐसे ही खाइए। अंदर से आप देख सकते हैं स्टफिंग कितने अच्छे से दिख रही है, हरी मिर्च भी दिख रही है और ऊपर की लेयर भी बढ़िया तरीके से दिख रही है। तो मैं जा रही हूँ इसको प्लेट में रखने के लिए। साथ ही साथ मैंने बनाई है इमली की खट्टी मीठी चटनी, हरी चटनी। इन दोनों का वीडियो चैनल पे है, आप वहाँ जाके वीडियो देख सकते हैं। आज का आइडिया कैसा लगा कमेंट करके बताना और आप भी अपने घर में इन पकौड़ों को ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।